जय हिंद। इस वीडियो में लोग BLS infotech limited company पर बात करेंगे। एक माह से भी अधिक समय हो गया जब से कंपनी का share price आसमान छू रहा है, अर्थात अपर सर्किट पर अपर सर्किट लग रहे हैं, निवेशकों के बल्ले बल्ले हैं। कोई ऐसा share होल्डर्स नहीं होगा इस कंपनी का जिसको अभी नुकसान हो रहा होगा। काफ़ी खोजने के बाद मुझे ऐसी कंपनी मिली है जिसमें शायद ही कोई ऐसा निवेशक होगा जिसको नुकसान हुआ होगा। अभी तक किसी को नुकसान नहीं ही हो रहा होगा। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में आखिर इसका share price कब तक अप ट्रेंड ग्राफ में रहेगा और कब तक ऐसे ही निवेशकों को मालामाल करते रहेगा। कहीं ऐसा तो नहीं है कि अब इसका समय आ गया है share price नीचे जाने का और कहीं ऐसा भी ना हो कि share होल्डर्स फंस जाएं। इससे पहले हम आपको अपडेट कर देते हैं कि इसमें सावधानी क्या क्या बरतने की जरूरत है और जो नए लोग हैं इसमें कब एंट्री ले सकते हैं उनको भी, ताकि ऐसे ही मुनाफा प्राप्त हो सके। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। काम की बात में हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि यह जो कंपनी है BLS infotech limited, यह काम क्या करती है। तो देखिए, यह एक सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करने वाली कंपनी है, मतलब IT sector से बिलोंग करती है, सॉफ्टवेयर किट बनाती है जिसका प्रयोग कंप्यूटर और मोबाइल में किया जाता है। काम समझ गए। अब आइए यहाँ देखते हैं, कंपनी का मार्केट कैप एक सौ बासठ करोड़ रुपए, एक सौ बासठ करोड़ यानी कि बहुत छोटी कंपनी है, एक पेनी स्टॉक, यह तो आपको पता है। और देखिए share price है तीन रुपये सत्तर पैसा, कल के दिन का share price है जब मार्केट ओपन था, और अभी अप ट्रेंड ग्राफ में अर्थात लगातार ऊपर की तरफ बढ़ते जा रहा है। अब हाई देखिए, हाई लगा चुका है तीन रुपया सत्तर पैसा का। ध्यान से देखेंगे तो जो कंपनी का share price है वही इसका हाई है, क्योंकि अभी इस कंपनी का share price all time high पर है। तो जिसे जिसे share price बढ़ेगा वैसे वैसे इसका एक नया हाई भी बनते जाएगा। इस ग्राफ में आप देखिए 20 दिसंबर से 20 दिसंबर 2021 से कंपनी का share price उठना शुरू हुआ और 20 दिसंबर से कल यानी कि 25 फरवरी तक जब तक Share Market खुला था इस कंपनी का share price लगातार अप ट्रेंड ग्राफ में रहा, अर्थात share price बढ़ते ही रहा। इस तरह देखेंगे तो करीब करीब दो माह तक कंपनी का share price अभी बढ़ ही रहा है दो माह से। 20 दिसंबर को कंपनी का share price था छियालीस पैसा, मतलब कह सकते हैं कि छियालीस पैसा से जो कंपनी का share price बढ़ना शुरू हुआ अभी तीन रुपया सत्तर पैसा तक आ गया है और share price बढ़ ही रहा है। मतलब देखेंगे तो दो माह में करीब करीब आठ गुना का रिटर्न इस कंपनी ने दे दिया है। मतलब दो माह पहले जिस व्यक्ति ने इसमें इन्वेस्टमेंट किया होगा, जितना भी किया होगा, उनका पैसा आठ गुना कम से कम तो हो ही गया होगा अभी तक। रिटर्न्स की बात करें तो देखिए एक सप्ताह में इस कंपनी ने छब्बीस पॉइंट सात एक परसेंट का रिटर्न दिया है और एक माह में एक सौ अठहत्तर परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। मतलब अगर एक माह पहले भी आप इसमें एक लाख रुपए या जितना भी आप इन्वेस्टमेंट किए हो, तो मान लीजिए एक लाख रुपए निवेश किए होते हैं तो अब तक वो आपके दो दो लाख अठहत्तर हज़ार रुपये बन चुके होते हैं। और एक साल में देखेंगे तो एक हज़ार आठ सौ सैंतालीस परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। देखिए यह जो एक हज़ार आठ सौ सैंतालीस परसेंट का रिटर्न देख रहे हैं ना, ये सब सिर्फ पेनी स्टॉक में संभव होता है, क्योंकि पेनी स्टॉक जिसको चाहे मतलब जो इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं उनको राजा भी बना देता है और जब चाहे तो उसको रंक भी बना देता है। इसलिए पेनी स्टॉक में समझदारी से सूझबूझ से निवेश कीजिए, पैसा बनेगा और ज़रूर बनेगा। आप ही सोचिए एक साल पहले जो लोग इसमें एक लाख रुपये निवेश किए होंगे या मान लीजिए आप किए होते हैं तो अब तक आपको करीब करीब उन्नीस लाख रुपया वो बन गया होता है, एक लाख रुपया साल भर में।
यहाँ समझिए, इसका रेजिस्टेंस लेवल है चार रुपये, सपोर्ट लेवल है तीन रुपये सत्तर पैसा। चूंकि पाँच परसेंट का अपर सर्किट से डेली इसका share price बढ़ रहा है, तो अगर लोअर सर्किट लगता है share price डाउन आएगा, तो अभी जो इसका तीन रुपया सत्तर पैसा का हाई है वही इसका सपोर्ट लेवल रहेगा, समझ रहे हैं। फिर अगले दिन जब नीचे आएगा तो इसके पहले जो इसका share price था वो इसका सपोर्ट लेवल रहेगा। फिलहाल आप ये समझिए कि ये सपोर्ट लेवल ये है तीन रुपया सत्तर पैसा और रेजिस्टेंस लेवल चार रुपया है। चार रुपये के ऊपर चला जाता है, पाँच रुपये के ऊपर चला जाता है, तब मान लीजिए कंपनी का share price दस रुपये के आसपास आराम से जा सकता है। लेकिन उसकी संभावना कम नजर आती है क्योंकि आर एस I एकदम सौ के आसपास आ गया है, बहुत ओवरबोट जोन पर है। आर एस I सौ के आसपास आ जाने का मतलब कभी भी इसमें लोअर सर्किट लग सकता है। जहां करेक्शन शुरू हुआ share price धड़ाम धड़ाम नीचे गिरेगा। इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा अभी आगे क्या करना, फिलहाल देखते चलिए। क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं, दिसंबर तिमाही के नतीजे कुछ दिन पहले इसके आए हैं, काफ़ी शानदार नतीजे रहे हैं। आप देखेंगे क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू हुआ था चार लाख का, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर बारह लाख का हो गया है, मतलब तीन माह में तीन गुना बढ़ा है रेवेन्यू। और देखिए क्वार्टर टू में कंपनी को कुछ प्रॉफिट नहीं हुआ था, जीरो जीरो प्रॉफिट हुआ था, लेकिन क्वार्टर थ्री में देखिए एक लाख का प्रॉफिट हुआ है। अब पेनी स्टॉक है तो पेनी स्टॉक में ज़्यादा नहीं होता है, इतना ही हुआ है, काफ़ी हुआ है ना। हालांकि अर्निंग पर share कुछ नहीं बढ़ा है, तो पेनी स्टॉक में अर्निंग पर share कुछ खास मायने नहीं रखता है। इसमें सिर्फ पैसा बनाने से मतलब होता है, आइए पैसा लगाइए, पैसा बन गया, चलते बनिए। यहाँ देखिए कंपनी के पास रिजर्व कुछ नहीं है, माइनस में माइनस तीन करोड़ जीरो पाँच, और कई क्वार्टर से ऐसे ही बने रह रहा है। कहने का मतलब है कि कंपनी के पास कैश नहीं है तो बुरे टाइम में कंपनी सस्टेन नहीं कर पाएगी। हालांकि कंपनी के ऊपर कर्जा भी नहीं है, कर्जा भी कई क्वार्टर से जीरो जीरो ही है। तो कहने का मतलब कंपनी के ऊपर कर्जा कब होता है, जब कंपनी हैवी इंपोर्ट एक्सपोर्ट करती है, व्यापार करती है, तो कंपनी को थोड़ा बहुत कर्जा रहता है। पेनी स्टॉक है, इसका व्यापार ज़्यादा बड़े लेवल पर होता नहीं है, तो कर्जा इस कंपनी पर नहीं है। असेट्स है, देखिए कंपनी की जो खुद की संपत्ति है चालीस करोड़ इक्यासी लाख की है और ये साल दर साल बढ़ते जा रहा है, मतलब यह पॉजिटिव साइन है। और लियाबिलिटीज़ बहुत कम है, नौ करोड़ के आसपास कंपनी के पास लियाबिलिटीज है, जो देखेंगे तो साल दर साल कम होते जा रहा है। मतलब जिस लेवल की कंपनी है उसके हिसाब से इसका फंडामेंटल बेस्ट है, फंडामेंटल में कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा रिजर्व कंपनी के पास नहीं है, उसको सुधार ले तो कंपनी का फंडामेंटल एकदम ठीक है। देखिए सबको पता है कि अभी यह जो कंपनी है इसका share price ओवरबॉट जोन पर, फिर भी लोग इसमें बाई करने के लिए बेचैन हैं। आप देखेंगे कल के दिन जब मार्केट खुला था तो इसमें उन्नीस लाख का वॉल्यूम क्रिएट हुआ है और एक सप्ताह में पंद्रह लाख का वॉल्यूम क्रिएट हुआ है। मतलब इतने इतने लोग इस कंपनी के share को बाई करना चाह रहे हैं अपर सर्किट में भी। अभी share का प्राइस एकदम ओवरबॉट जोन में है, फिर भी जब मैंने इसका कम्युनिटी सेगमेंट देखा तो मैंने पाया कि 100% लोग इसको बाई करने के लिए सजेस्ट कर रहे हैं इस लेवल पर, जबकि इसका आर एस I hundred के आसपास चला गया है। मुझको समझ में नहीं आ रहा है कि इस लेवल पर 100% लोग इस कंपनी share को बाई क्यों करने के लिए कह रहे हैं, जबकि स्टॉक का पीई देखेंगे आप तो सोलह हज़ार एक सौ पंचानवे के आसपास चला गया है। इतना हाई लेवल पर किसी स्टॉक का पीई चल जाने का मतलब आप समझते हैं कभी भी share price नीचे की तरफ लुढ़क सकता है। तो मेरी जो research करती है, मेरा जो अनुमान है वो ये है कि share price में कभी भी लोअर सर्किट लग सकता है और share price नीचे की तरफ जाना शुरू हो सकता है। तो इसलिए मेरा आपसे गुजारिश रहेगा कि अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है और अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया है तो कम से कम जितना आप लागत लगाए हैं उस लागत को निकाल लीजिए। उसके बाद जो प्रॉफिट बचता है आपके पास उस प्रॉफिट में से आधा प्रॉफिट आप बुक कर लीजिए, मतलब आधा प्रॉफिट जितना हुआ है उतना निकाल लीजिए।
और जो नए लोग हैं इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अभी इस लेवल पर जबकि share price तीन रुपये सत्तर पैसा है, मतलब अभी एकदम ऑल टाइम हाई पर है, तो यहाँ पर बाई मत कीजिए, रुक जाइए। उम्मीद है अगले सप्ताह से लोअर सर्किट लगेगा, share price नीचे आएगा, काफ़ी नीचे आएगा, तो जब नीचे आएगा वहाँ पर आप बाई कर लीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूँ मैंने जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मन में कोई सवाल है तो मुझसे जरूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।